तो दोस्तों बिहार के हर एक पंचायत में एक एक पद पर भर्ती आई है, इसका आवेदन इस दिन से शुरू। तो ये भर्ती जो है बड़ी भर्ती आई हुई है, लगभग पैंसठ सौ के आसपास में जो है वैकेंसी आई हुई है। तो चलिए सबसे पहले आपको कहाँ पे जाना है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे आ जाना है। ये रहा ऑफिशियल वेबसाइट। इस वेबसाइट पर जब आते हैं state dot Bihar dot G O V dot in slash P R D Bihar P R D slash citizen home dot H T M L, इस वेबसाइट पर आते हैं। इसका लिंक इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहाँ से जाकर आप डायरेक्ट आ सकते हैं। लेकिन जाने से पहले आपको इसके बारे में समझ लीजिए कि मैं आपको कहना क्या चाह रहा हूँ, जिससे आप आगे समझ सकते हैं। तो ये रहा ऑफिशियल वेबसाइट जो कि पंचायती राज विभाग का बिहार सरकार का वेबसाइट है। जैसे आप नीचे में आते हो तो इसके बारे में एक नोटिफिकेशन आया हुआ है। तो यहाँ पर दोस्तों तो ये यहाँ पे लिखा हुआ है कि आउटसोर्सिंग के आधार पर लेखाकार सौ I T सहायक के पद के विस्तृत विज्ञापन। तो यहाँ से जाकर आप विज्ञापन डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे जो है इसके लिए जो है भर्ती में जो है शुद्धि पत्र जारी किया गया है, जो कि इसको डेट के बारे में बताया गया है कि कब से आवेदन वगैरह है। लेकिन इसमें जो डेट दिया गया है फिर भी नहीं शुरू हो पाया है। उसके बाद जो अब बताया जा रहा है कि दस मई से इसका आवेदन जो है शुरू होगा। तो आपको बता दूं, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो है ये जो बीच वाला नोटिफिकेशन है ये आपको डाउनलोड करना है। पहले इसके बारे में आपको बता देता हूँ कि आखिर क्या कहेगा, उसके बाद आवेदन कैसे आपको करना है वो मैं आपको आगे बताता हूँ कब से इसका स्टार्ट है। तो चलिए फटाफट से पहले इसको मैं आपको डाउनलोड करके शॉर्टकट में आपको न्यूज़ दे देता हूँ कि वैकेंसी आखिर कितना है, वो सारी चीज़ें, क्वालिफिकेशन वगैरह क्या है। तो ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो जारी किया गया है, और ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि कुछ इस, इस टाइप से यहाँ पे दिया गया है। क्वालिफिकेशन वगैरह यहाँ पे दिया गया है और यहाँ पे पद का नाम अकाउंटेंट कम IT assistant का ये पद है। उसके बाद यहाँ पे कहा गया है कि बी कॉम है तो या फिर एम को एम कॉम है या फिर सी ए इंटर है, तो इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पे कैटेगरी बाई कितना कितना सीट है, वहाँ पे दोस्तों पैंसठ सौ सत्तर पद है, जो कि मेल के लिए इतना और फीमेल के लिए इतना पद टोटल यहाँ पे दिया गया है। नीचे में आते हो तो इस डेट के बारे में जो यहाँ पे दिया गया है बारह अप्रैल से शुरू होगा इसका आवेदन, लेकिन बारह अप्रैल का भी इसका आवेदन शुरू नहीं हो पाया है। इसका डेट जो है बढ़ाकर कर दिया गया था तीस अप्रैल तक। तीस अप्रैल तक बोला गया था स्टार्ट होगा आवेदन, लेकिन तीस अप्रैल तक भी इसका आवेदन जो शुरू स्टार्ट नहीं हो पाया है। और फिर नोटिफिकेशन जारी किया गया है जो कि उसमें बताया गया है दस मई तक से इसका आवेदन जो शुरू होगा। वो मैं आपको नोटिफिकेशन आगे दिखाता हूँ। उससे पहले आपको बता दूँ कि इसका जो एप्लीकेशन फ़ी क्या है। वैसे कहते तो ये वैकेंसी का आवेदन तो शुरू होगा ही, लेकिन कब से होगा मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको दिखा दूंगा। उससे पहले आपको फॉर्म फ़ी वगैरह जान लीजिए कि आखिर कितना फॉर्म फ़ी है। तो U R E W S E B C और बी सी के लिए पाँच सौ रुपया, मेल के लिए और फीमेल के लिए ढाई सौ रुपया। वही S C S T Bihar domicile यानी कि बिहार के निवासी है उसको ढाई सौ रुपया लगेगा मेल फीमेल दोनों के लिए। मेल फीमेल और यहाँ पे दिया गया male and P W D के लिए यहाँ पर ढाई सौ रुपया आवेदन शुल्क लगेगा। वही यहाँ पे उम्र जो है एक तीन दो हज़ार चौबीस को आपको इतना उम्र आपको होना चाहिए मैक्सिमम। You are के लिए पैंतालीस, you are मेल के लिए यहाँ पे दिया गया है U R male and E W S male के लिए पैंतालीस और फीमेल में जो है अड़तालीस, B C E B C के लिए मेल फीमेल के लिए अड़तालीस, एस सी एस टी के लिए जो मेल फीमेल उसके पचास ईयर है, तो इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। तो ये रहा एज के बारे में। और नीचे में आते हैं तो इसके बारे में इतना ही जानकारी दिया गया है। जो वैकेंसी जो है आप इतना समझ सकते हैं, ये वैकेंसी जो बिहार ग्राम स्वराज योजना सोसाइटी के द्वारा वैकेंसी निकाली गई, जो कि Panchayati Raj department government of Bihar. तो बिहार के जो पंचायती राज विभाग में बिहार सरकार के जो है ये वैकेंसी है, जो कि अच्छी वैकेंसी है, जो कि पोस्ट भी अच्छा खासा है। चलिए ये रहा इस नोटिफिकेशन, ये पुराना सबसे पुराना पहले जो नोटिफिकेशन जारी किया तो ये डेट वगैरह यहाँ पे दोस्तों यहाँ बताया गया कि बारह अप्रैल से जो इसका आवेदन शुरू होगा ग्यारह एम से। चलिए अब बात करते हैं इसका जो डेट बढ़ा था वो नोटिफिकेशन। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है कि एक्सटेंशन ऑनलाइन एप्लीकेशन डेट के बारे में, तो यहाँ पे दिया गया था ऑनलाइन स्टार्ट डेट तीस अप्रैल 2024 से शुरू होगा और लास्ट डेट था यहाँ पे उनतीस मई तक लास्ट डेट था आवेदन करने की। रिविजन डेट यहाँ पे अब जो है गया दस मई से इसका आवेदन शुरू होगा और नौ छः तक इसका लास्ट डेट है आवेदन करने के लिए। पहले बारह था, उसके बाद तीस हुआ था, उसके बाद इस पर भी आप आवेदन शुरू वगैरह नहीं हुआ, तो अब जो है दस मई से आपको आवेदन शुरू होगा। तो नौ दिन आपको वेट करना होगा इस नौकरी की चाहत रखते हैं तो। इसके बारे में यहाँ पे ईमेल आईडी वगैरह कॉन्टैक्ट नंबर भी यहाँ पे दिया गया है। तो जेन्युइन वैकेंसी है। तो यहाँ पे आने के लिए आपको ये यहाँ तक आपको सर्च कीजिएगा state dot Bihar dot G O V dot in slash Bihar P R D, बस इतना आपको सर्च करना है तो ये वाला आपको ऐसे मिलेगा। नीचे खसकाना है और यहाँ पे नीचे सेलेक्ट करने के बाद कुछ इस तरह से यहाँ पे सारी नोटिफिकेशन वगैरह आपको मिल जाएगा। और डेट जो बढ़ा है ये आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको शुद्धि पत्र मिल जाएगा जो कि डेट बढ़ा है वो, और ये पुराना एडवर्टाइजमेंट यहाँ पे दिया गया, यहाँ पर जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों यही है न्यूज़ नोटिस जो कि बिहार में अभी नई भर्ती आई हुई है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो के लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, bye bye and love you all.